अलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होगे आज आपके लिए एक खास वीडियो लेका है हूँ लेप्टॉप से या अपने पीसी से मोबाइल के अंदर डेटा है वो कैसे ट्रांस्वर करें वो भी विदाउट यूएस्वी के वार्लेस कै कैसे करेंगे आज इस वीडियो में हम लोग यही सब जाने वाले हैं तो यह सब जाने के लिए वीडियो को पुरा अंत तक देखें बीच में इसकेप नए करें अलो दोस्तों मैं सत्यपाल सर्मा टेकनिकल दोस्तिंडिया के चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं जैस आपको मैं एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसके अंदर आप वो डेटा अपने मोबाइल के अंदर वार्लेस बिना वायर के PC से अपने मोबाइल के अंदर है वो बैज सकते हो और मोबाइल से PC में बैज सकते हो कैसे तो आज के वीडियो में हम लोग यही सब चर्चा करन बिएक करते हैं आपके मुबाइल में कोई जरूरी डेटा है तो उस डेटा को आप PC के अंदर send कर सकते हो यदि आपके PC में कोई डेटा जलूरी है उस condition के अंदर आप लोग अपने mobile के अंदर वो data send कर सकते हो तो यह सब हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने यूज करते हैं यदि मैं आप लोगों को कहूं कि आप बिना USB यानि वार्लेस विदाउट USB के भी आप अपने मोबाइल के अंदर डाटा है वो ट्रांसवर कर सकते हो जैसे फोटो है वीडियो है या आपके कोई भी जरूरी डोकुमेंट हो है वो आप अपने लेप्टॉप से या PC से अपने मोबाइल के अंदर ट्रांसवर कर सकते हो और मोबाइल से अपने PC के अंदर है वो ट्रांसवर कर सकते हो हाँ दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही सब चर्चा करने वाले हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों बहुत ही सिंपल आप अपने laptop या desktop से mobile के अंदर है वो data transfer कर सकते हो तो आपको simply google browser में जाके या कोई भी browser आप यूज कर रहे हो उसके अंदर जाके आपको लिखना है web space doctor fund space me और जैसे आप search करोगे तो बहुत सारे result है वो आपके सामने आ जाएंगे तब हमें यहाँ पे official doctor fund a talking जो इस पर है users पर Android वाले पर option पर इस वाले option पर हमें वो open करना है जैसे आप open करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface है वो देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आप send कर सकते हो विए आपको file रेशियू करनी है तो यहाँ पर रेशियू कर सकते हो तो आपके mobile के अंदर जो 6 code का digit है वो यहाँ पर डालोगे तब आप रेसिव कर लोगे और send करोगे तो यहाँ पहर जो छह से कोड़ कि कोड आएंगे वो आप अपने mobile के अंदर डालने कि अपने mobile से वी फाइल के वह रिष्व कर भाओंगे तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं step by step आपको और कया है तो देखते देए वेबसाइट पर आना है और जैसे आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा एड़ यूर फट यहाँ पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपको फाल सेलेक्ट करने हैं जो आपको फोन के अंदर आपको एक डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे देदूगा, डॉक्टर-फन नाम से, तो उसको आपको open करना है, जैसे आप अपने mobile के अंदर उसãy ярóc open करोंगे, और उसके बाद आपको जो file है वो रिश्यूव करनी है वो रिश्यूव करनी है फिर आपके जो computer के अंदर जो OTPI code है वो show हो रहे हैं वो code आपको यहाँ पे same to same code लगाने हैं लगा के आपको okay कर देना है जैसे आप okay करोगे तो वो file है वो आपके अब यदि आपको अपने mobile के अंदर बेजना है तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है send करना है जैसे आप send पे click करोगे फिर आपको फाइल choose करनी है और यहाँ पे आपको क्या करना है receive करना है और receive के अंदर आपको code डालोगे जो आपके phone के अंदर show हो रहे हैं जैसे आप वो check digital code है अपने PC के अंदर लगाओगे और enter करोगे तब फाइल है वो receive हो जाएगी तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपको वीडियो आपके लिए helpful है आपको knowledge मिल रहा है तो दोस्तों एक like तो बनता है तो आज के लिए बस इतना ही आप मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई धन्यवाद और हाँ दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe हो जरूर करिएगा धन्यवाद